आज दिल्ली के मुख्यमंत्री ने एक बयान दिया और साथ ही एक फैसला लिया। उन्होंने फैसला लिया कि दिल्ली से सटे जितने भी बॉर्डर्स हैं उन सबको वो सील कर देंगे। चलिए, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, क्योंकि दिल्ली के अंदर कोरोना वायरस का केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, तो इसीलिए दिल्ली के मुख्यमंत्री होने के मुताबिक, दिल्ली के मुखिया होने के हिसाब से उनका ये जो फैसला है दिल्ली के बॉर्डर्स को सील करना, ये जस्टिफाई हो जाता है, ये कहीं हद तक सही है। लेकिन उनका जो ये बयान आया है कि दिल्ली के अस्पतालों में हम कोरोना वायरस का मुफ्त इलाज दे रहे हैं, जिसको देख करके आसपास के जो लोग हैं, आसपास के जो राज्य के लोग हैं, यूपी, बिहार, हरियाणा, इन सभी प्रदेशों के जो लोग हैं, दिल्ली के गवर्नमेंट अस्पतालों का जो मुफ्त इलाज है कोरोना वायरस का, उसका यूज़ करके चले जाएंगे। तो उनका ये बयान कहाँ तक सही है? क्या अब उनके ऊपर ये सवाल नहीं उठना चाहिए Kejriwal जी पे कि जो आपने दिल्ली के मजदूरों को भगाया, यूपी बिहार के लोगों को आपने इतनी भारी तादाद में पलायन करवाया। अगर आप लोगों को याद होगा तो सबसे पहला जो मजदूरों का पलायन हुआ था वो दिल्ली के तरफ से हुआ था, दिल्ली से हुआ था सबसे पहला मजदूरों का पलायन। तो क्या ये कहा जा सकता है कि दिल्ली में जानबूझ करके अरविंद Kejriwal जी ने मजदूरों का पलायन करवाया, जिससे वो दिल्ली के जो अस्पताल हैं उनमें केवल मात्र दिल्ली वासियों को स्थान दे सकें। चलिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, ये सब उनका सोचना दिल्ली वासियों के लिए बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप एक अखंड भारत में रहते हैं और एक ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पे लोकतांत्रिक व्यवस्था चलती है, आपको एक राज्य में जाके इलाज करवाने पे कोई पाबंदी नहीं है, फिर ऐसे किसी राज्य के, और राज्य नहीं वो भी राजधानी के मुख्यमंत्री का ऐसा बयान देना किस हद तक सही है? अब दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं Kejriwal जी, इनके इस बयान के पीछे और इनके इस फैसले के पीछे कई सारे सियासी फैसले भी हो सकते हैं, कई सारे आप सियासी दाव पेच भी देख सकते हैं। अगर आपको याद होगा तो इससे पहले दिल्ली के बॉर्डर्स सील तो किया गया था, लेकिन यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं योगी जी, उनके तरफ से ये बात कही गई थी कि अब अर्थव्यवस्था को भी जारी रखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि दिल्ली से ऐसे कई कारोबारी हैं, ऐसे कई कामकाजी लोग हैं जो कि दिल्ली से नोएडा की तरफ आते हैं और कई ऐसे नोएडा के लोग हैं जो कि दिल्ली में काम करने जाते हैं, जिनको अगर हम बॉर्डर सील कर देते हैं तो उनका आना जाने आने जाने पे प्रतिबंध लग जाएगा, जिससे जो उनके घर की रोजी रोटी है और दिल्ली और यूपी की जो अर्थव्यवस्था है उस पर भारी चोट पहुंचेगा। तो इसको देखते हुए भी क्या पता Kejriwal जी ने अपनी खीस को निकालने के लिए, अपने खुंदक को निकालने के लिए इस फैसले को लिया हो। चलिए, ये तो और बात थी कि आप सियासी दाव पेच खेल रहे हैं, लेकिन इस फैसले को देख करके, Kejriwal जी के इस फैसले को देख करके कई सारे ऐसे लोग ट्विटर पे आए, कई सारे ऐसे लोग भी आए जिन्होंने सवाल पूछना शुरू कर दिया दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal से।
उन्होंने कहा कि अब जो आप हैं वो दिल्ली के अंदर और पूरे भारत के अंदर जो है डिवाइड पॉलिटिक्स खेलना चाहते हैं। और तो और कई सारे लोगों ने Kejriwal जी से ये भी सवाल पूछना शुरू कर दिया कि जब दिल्ली के 60% जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वो केंद्र सरकार के अंदर में आते हैं, जैसे एक अस्पताल है एम्स, आरएमएल, ये सेंट्रल के अंदर आते हैं, मतलब देश से, भारत के किसी भी कोने से नागरिक यहाँ पे आकर के इलाज करवा सकते हैं। तो Kejriwal जी ने ये अपने हिसाब से बॉर्डर्स को सील कैसे कर दिया, ये बहुत सारे सवाल जो है Kejriwal जी पे उठ रहे हैं। अब आपको एक और बताते हैं कि Kejriwal जी ने एक और मांग रखी है सेंट्रल गवर्नमेंट से। Kejriwal जी ने अपने राज्य को चलाने के लिए 5000 करोड़ की मांग करी है सेंट्रल गवर्नमेंट से। उन्होंने कहा कि मुझे सरकारी अस्पतालों में जो डॉक्टर्स काम कर रहे हैं और जितने भी कर्मचारी हैं उन सबको मुझे सैलरी देनी है, इस वजह से, इस वजह से केंद्र जो है मुझे 5000 करोड़ का फंड उनको हर महीने चाहिए। तो बात यहाँ पे ये उठती है कि जब आपने, जब आपका इलेक्शन था तब आपने फ्री बिजली, फ्री पानी सबको दिया, मतलब दिल्ली के अंदर इतने सारे लोग हैं उन सबको आपने फ्री बिजली दे दिया, फ्री पानी दे दिया, तो आपने इतना फालतू का खर्चा क्यों किया? चलिए ये तो एक बात है। और दूसरी बात कि इन्होंने अपने एडवर्टीजमेंट पे इतना ज़्यादा खर्चा क्यों किया? अगर आपको मैं पूरा डेटा बताऊं तो करीबन 10 करोड़ का जो कांग्रेस पार्टी इनके ऊपर आरोप लगा रही है कि करीबन 10 करोड़ का इन्होंने जो राशि है वो अपने एडवर्टीजमेंट पे खर्च किया है। और तो और बीजेपी के एक नेता कपिल मिश्रा ने ये बात कही कि Kejriwal सरकार ने 25 करोड़, लगभग 25 करोड़ जो है एक महीने के अंदर एडवर्टीजमेंट पे खर्च किया है। अगर आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप खुद भी इस बात का अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि आपको हर पेपर पे जो है Kejriwal जी की तस्वीर दिखेगी, मतलब उनका आपको एडवर्टीजमेंट हर पेपर के फ्रंट पेज पे दिखाई देगा। और तो और जो नेशनल टेलीविज़न होते हैं उनके ऊपर भी 14 मिनट का केवल मात्र एडवर्टीजमेंट जो है वो दिल्ली सरकार ने बुक कर रखा है। और अपनी पब्लिसिटी के लिए जितना पैसा दिल्ली सरकार और दिल्ली गवर्नमेंट फेंकती है, शायद ही कोई दूसरी गवर्नमेंट और दूसरी सरकार फेंकती हो। दिल्ली के अंदर जितने भी अस्पताल हैं, सरकारी अस्पताल, उनमें से 60% अस्पतालों को केंद्र सरकार पैसा देती है, मतलब केंद्र सरकार पैसा देती है। और तो और जो दिल्ली पुलिस है उसको भी केंद्र सरकार पैसा देती है। फिर क्या Kejriwal जी के पास इतना भी पैसा नहीं है कि वो दिल्ली सरकार के अंदर जो कुछ मात्र सुविधाएं आती हैं वो उनको पूरा कर सकें? और तो और जब दिल्ली सरकार को भाजपा के सांसद गौतम गंभीर ने ये बात कही कि मैं अपनी सैलरी में से 50 लाख रुपए दिल्ली गवर्नमेंट को देना चाहता हूं, तब तो Kejriwal जी ने और उनकी पूरी पार्टी ने, यहाँ तक कि डिप्टी सीएम ने ये बात कही थी कि दिल्ली सरकार के पास बहुत पैसा है, दिल्ली सरकार को पैसे की ज़रूरत नहीं है, और तो और अगर आप कुछ अरेंजमेंट करवा सकते हैं तो हमें पीपीई किट्स का अरेंजमेंट करवा दीजिए और उनको हम खरीदना पसंद करेंगे। मतलब आपको अगर जेब का, आपको दिल्ली सरकार का राजस्व का अगर आपको भपकी दिखाना हो या फिर उसका आपको रुतबा दिखाना हो, तब तो आप कहीं पीछे नहीं रहते। लेकिन जब आपके पास आपके धन धन कोष में आपके जब पैसा ना बचे, आपके एडवर्टीजमेंट करते करते आपके धनकोष में से सारे पैसे ख़त्म हो जाएं, तब आप केंद्र सरकार के सामने हाथ फैलाने से भी पीछे नहीं हटते हैं। और तो और Kejriwal सरकार जो है वो केंद्र सरकार से ये सवाल पूछने से पीछे नहीं हटते हैं कि Kejriwal कि केंद्र सरकार के पास कि केंद्र सरकार के पास कितने वेंटिलेटर हैं, कितने पीपीई किट्स हैं और कितने पैसे जो हैं वो हेल्थ सेक्टर पे खर्च कर रहे हैं। लेकिन वहीं खुद Kejriwal जी ने और खुद आम आदमी पार्टी ने ये ब्यौरा को लोगों के सामने नहीं रखा कि उनकी पार्टी ने अभी तक दिल्ली वासियों के लिए इस क्राइसिस में क्या कुछ किया है और हेल्थ सेक्टर में वो कितना कुछ पैसा जो है अपना योगदान दे रहे हैं। और इसके बावजूद दिल्ली के गवर्नमेंट अस्पतालों से एक वीडियो जाहिर होता है जहां पे डॉक्टर्स ये कहते हैं कि Kejriwal सरकार ने उनकी क्या कुछ व्यवस्था करी हुई है। उस वीडियो में जो दिल्ली के गवर्नमेंट हॉस्पिटल के जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने साफ कहा है कि वो मरीजों का ख्याल रखते रखते, कोरोना पेशेंट्स को देखते देखते खुद कोरोना से संक्रमित हो गए और आज उनके पास ना खाने की व्यवस्था पहुंच रही है, ना उनके घर वालों से बातचीत हो पा रही है, ना उनके पास पानी पीने की व्यवस्था हो रही है। चलिए, ये बात तो मैंने आपको बताई कि कैसे Kejriwal जी जो हैं वो हाथ फैला रहे हैं केंद्र के सामने और कैसे अपनी राजनीति सियासी को चमकाने के लिए दिल्ली सरकार ने सारे बॉर्डर्स को बंद कर दिया और, और अपने एक बेहुदे बयान के साथ। अब आपको बताते हैं कि दिल्ली के अंदर कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो कितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। और तो और जो यहाँ पे विरोधी दल हैं, फिर चाहे वो कांग्रेस हो या फिर बीजेपी, उन दोनों ने ही दिल्ली सरकार के ऊपर खूब तेज से निशाना साधा है। आपको बता दें, कांग्रेस के लीडर अजय माकन ने ये आरोप लगाया है Kejriwal जी के ऊपर कि दिल्ली के अंदर अभी तक हजार से भी ऊपर लोगों की कोरोना वायरस की वजह से मौत हो चुकी है। लेकिन वहीं दिल्ली गवर्नमेंट जो है केवल मात्र अभी 400 लोगों का डेटा बता रही है। और तो और अजय माकन ने यह भी बात कही कि दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में जितना ख्याल कोरोना वायरस के पेशेंट का रखना चाहिए उतना ख्याल कोरोना वायरस के पेशेंट का नहीं रखा जा रहा है। यहाँ तक कि दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने भी इस बात को माना कि हमने फ्राइडे तक जिन तेरह मौतों की बात करी थी उनमें 69 मतलब उनहत्तर मौतों का इजाफा होना चाहिए, क्योंकि दिल्ली सरकार ने इस बात को अनदेखा कर दिया था। इस बात को खुद दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने बात को कबूला है। अब आपको बताते हैं कि अजय माकन ने एक और सवाल उठाया, कहा कि जिन 70 जापानी सैनिटाइजर मशीनों का ये दावा कर रहे थे, कह रहे थे कि मतलब हमने जो है जापानी सैनिटाइजर मशीनों को 70 जापानी सैनिटाइजर मशीनों को जो है दिल्ली के अंदर उतारा है। और तो और इनके कई सारे ऐसे नेता हैं, फिर चाहे उसमें आप मनीष सिसोदिया को ही क्यों ना ले लीजिए, खुद जो है फोटो शूट कराते हुए ये सबके सब नेता उन जापानी सैनिटाइजर मशीनों के आगे खिंचवाते हुए दिख रहे थे। लेकिन अब ये जो जापानी सैनिटाइजर मशीन है ये कहाँ लुप्त हो चुके हैं, क्योंकि अब तो ये दिल्ली के सड़कों पे दिखाई देते नहीं हैं। और तो और अजय माकन ने ये भी आरोप लगाया कि Kejriwal सरकार ने अपने एडवर्टीजमेंट के बजट में पाँच सालों के अंदर आठ बार चेंजेस किया है। मतलब ये जितना ध्यान जो है दिल्ली के विकास में नहीं लगाते हैं, उतना ध्यान ये अपनी पार्टी के विकास और अपनी पार्टी के एडवर्टीजमेंट में लगा। ये बात जो है कांग्रेस पार्टी के एक लीडर अजय माकन ने कहा है। इसी के साथ मैं अपनी बातों का अंत करती हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिएगा। राजधर्म पे अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं तो राजधर्म को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और तो और अगर आप राजधर्म को ट्विटर पे, Facebook, Instagram तीनों पे फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाइए और फॉलो कीजिए। धन्यवाद।